जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो छात्र MP बोर्ड में, चाहे वो कक्षा दसवीं का हो चाहे वो कक्षा बारहवीं का हो, अगर वो फेल हो चुका है तो उसको निराश होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। MP बोर्ड की तरफ से आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। उस खुशखबरी का नाम है रुक जाना नहीं योजना। इसके तहत क्या होता है कि बच्चे की साल बर्बाद होने से बच जाता है, यानी कि आपको निराश नहीं होना है, बिल्कुल भी चिंता नहीं लेना है। रुक जाना नहीं योजना क्या होता है कि जो छात्र जितने विषय में फेल हुआ है उतने विषय का फॉर्म भर के अगर उतने ही पेपर में पास हो जाता है तो उसको नेक्स्ट क्लास में दाखिला दे दिया जाता है। रुक जाना नहीं योजना का ये मतलब होता है, यानी कि आपको कभी रुकना नहीं है, आप आगे ही बढ़ते चलिए। तो यहाँ पर आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आपके चार डाउट। नंबर वन, हम डाउट क्लियर करेंगे कि आपका जो है एडमिशन कॉलेज या कक्षा ग्यारहवीं में रेगुलर हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। अगर कक्षा दसवीं वाला बच्चा है वो ये सोचता है कि सर क्या मैं रेगुलर कक्षा ग्यारहवीं में इसी साल पढ़ पाऊंगा कि नहीं पढ़ पाऊंगा, या कक्षा बारहवीं वाला बच्चा ये सोचता है क्या मैं सर इस साल कक्षा बारहवीं में पढ़ता हूं सर, अगर मैं पास हो जाऊंगा रुक जाना नहीं योजना में तो क्या मुझे रेगुलर कॉलेज में पढ़ने का मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्या मुझे मनपसंद कॉलेज मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा, ये डाउट हम क्लियर करेंगे। दूसरा डाउट हम क्लियर करेंगे सर पेपर का syllabus क्या रहता है, pattern क्या रहता है, सर blueprint क्या रहता है, सर पेपर कैसा आता है, ये हम आपका दूसरा डाउट क्लियर कर देंगे। तीसरा डाउट हम सर क्लियर करेंगे कि सर इसकी रिजल्ट कब आता है, टाइम टेबल कब आता है और अंक सूची कब आती है। तो इतने हम आपके डाउट क्लियर करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। सबसे पहले जो आपका डाउट अंदर घूम रहा होगा वो हम आपको बता ही दे रहे हैं, फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो, रुक जाना नहीं योजना का फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं, आप जाइए या आप अपने मोबाइल से भरना चाहते हैं, अगर आप इसके ऊपर वीडियो सेपरेट चाहिए तो आप कमेंट करना, अलग से वीडियो बना देंगे कि मोबाइल से फॉर्म कैसे भरें रुक जाना नहीं योजना का। या आप किसी साइबर कैफे दुकान में जाइए एमपी ऑनलाइन की, वहां से आप भरवा सकते हैं, वो अच्छी तरीके से भर देगा, ठीक है। चार जून लास्ट डेट है, अभी से आप भर सकते हैं। तो चलिए अब आपका डाउट नंबर वन क्लियर करते हैं। इस बार हम क्या करेंगे, आपको लैपटॉप में डायरेक्ट स्क्रीन में ले चलते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि रुक जाना नहीं योजना अब आपका साल बर्बाद नहीं होगा, ठीक है। ये ऑफिशियल नोटिस ट्विटर में डाला गया है, कोई यहाँ पे आपको जब तक मैं कोई बात बताता ही नहीं हूँ जब तक कोई ऑफिशियल नोटिस ना आ जाए। और मेरे पिछले साल का और उसके भी पिछले साल का अनुभव है, उस अनुसार बता रहा हूँ, ठीक है। तो अब हम आपका नंबर वन डाउट क्लियर करते हैं, ठीक है। नंबर वन हम जो डाउट है वो ये है आप लोगों का कि सर अगर हम कक्षा दसवीं में पढ़ते हैं, ठीक है, अगर हम कक्षा दसवीं में पढ़ते हैं या कक्षा बारहवीं में पढ़ते हैं, अगर हम इसमें पास हो जाएंगे, अगर हम इसमें क्या हो जाएंगे, पास हो जाएंगे, क्या सर अगर हम कक्षा दस में पढ़ते हैं क्या हम रेगुलर तरीके से कक्षा ग्यारहवीं में पढ़ सकते हैं, तो यहाँ पर आप देखिए बिल्कुल पढ़ सकते हैं। देखो यहाँ पे साफ शब्दों में लिखा हुआ है, हम आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा है ना कि ग्यारहवीं में नियमित प्रवेश की पात्रता होगी, तो इस चीज़ से आप समझ गए। कोई यहाँ पे हम आपको अपनी बातें नहीं बता रहे हैं, जो गवर्नमेंट ने कहा है, एमपी बोर्ड ने, वो हम आपको बात बता रहे हैं। अगर आप कक्षा बारहवीं के स्टूडेंट हैं तो आपको कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा हंड्रेड ऑफ हंड्रेड परसेंट। तो यहाँ पर आप हमको देखो क्या होता है, जो मेरे पिछले साल के छात्र हैं और उसके भी मेरे पिछले साल के जो छात्र हैं उनके तरीके से मैं बता रहा हूँ, इसमें नहीं दिया तो चलो ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रूफ भी दिखा दूंगा। क्या हुआ, आपको देखो कॉलेज मिल जाएगा, कॉलेज आपको मिल जाएगा, कॉलेज जो है आपका कॉलेज, कॉलेज आपको मिल जाएगा, वो भी रेगुलर आप कर पाएंगे, जैसे मैंने रेगुलर किया है, जो अन्य छात्र कर पा रहे हैं रेगुलर, वो भी आप कर पाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं जाएगी। लेकिन कई जब तक इसका रिजल्ट आता है तो क्या है कि जो अच्छे कॉलेज होते हैं उनकी सीट फुल हो जाती हैं, सीट क्या हो जाती हैं, फुल हो जाती हैं, तो आपको शायद अच्छे वाले कॉलेज में एडमिशन ना मिल पाए, लेकिन ये मेरी गारंटी है कि आपको रेगुलर तरीके से आप कॉलेज कर पाएंगे, ठीक है। रेगुलर का मतलब कहलाता है बहुत रेगुलर, मतलब अब कॉलेज अच्छा नहीं मिला तो क्या कर सकते, लेकिन रेगुलर रेगुलर कहलाता है। अगर आपको रेगुलर ना कोई दे तो मुझे आना भाई, मुझे चढ़ा देना फांसी में, जेल डलवा देना मुझे, लेकिन हाँ आपको रेगुलर मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। और ये गवर्नमेंट भी कहते हैं और मैं भी कहता हूँ। तो आपका ये डाउट क्लियर हो चुका है कि क्या हमारा एडमिशन होगा कि नहीं होगा। दूसरा डाउट बच्चों का ये है कि सर इसका प्रश्न पत्र कैसा रहेगा, पेपर कैसा आएगा, syllabus कैसा आएगा, pattern क्या रहेगा। तो देखो यहाँ पर हम आपको दिखाई दे रहे हैं, आप खुद पढ़ लीजिए, आपको खुद संतुष्टि हो जाएगी, ठीक है। और हम आपको अपना अनुभव भी बता देंगे, यहाँ पर आप देख ही लीजिए। परीक्षा प्रश्न पत्र मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल के पाठ्यक्रम के अनुसार ही होंगे। अब आपके हर एक डाउट होगा, यानी कि परीक्षा प्रश्न पत्र मतलब कि पेपर कैसा आएगा, जो माध्यमिक शिक्षा मंडल का पाठ्यक्रम था, यानी जिसमें जो syllabus था, ब्लूप्रिंट था, बिल्कुल सेम ही आएगा पेपर, ठीक है, बिल्कुल सेम आएगा भाई साहब। अब आपके डाउट क्लियर होगा ना, यानी कि जो अभी आपने MP बोर्ड के पेपर दिए हैं, जो जस्ट आप जिसमें फेल हो चुके हैं, वैसा ही पेपर आएगा। अब आप कहोगे सर इजी आता है कि कठिन आता है कि मॉडरेट आता है, यानी कि माध्यम आता है कि सरल आता है, कठिन आता है। तो भाई साहब इजी टू मॉडरेट आता है। इजी पेपर इतना इजी आता है, पिछली साल का पेपर इतना इजी आया था भाई, सब बच्चे पास हो गए थे, सब बच्चे पास हो चुके थे। अभी तक इस रुक जाना नहीं के योजना से पता कितने लोग पास हुए हैं आप लोगों को पता? देखो हम आपको अच्छी तरीके से बताए दे रहे हैं, दस लाख लोग पास हो चुके हैं, देख रहे हैं आप लोग, दस लाख लोग। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आप लोग पास नहीं होंगे, बहुत सरल पेपर आता है। कैसा आएगा? बिल्कुल MP बोर्ड की जैसा ही आएगा। कैसा आएगा? MP बोर्ड जैसा भी आपने पेपर दिया, बिल्कुल वैसा ही syllabus, वैसा ही pattern, सब कुछ वैसा ही रहेगा। सुन लिया आपने ध्यान से, चाहे आप कक्षा दसवीं को हो चाहे कक्षा बारहवीं की हो।
यहाँ पर आपको हम कहते हैं अंक सूची कब आएगी, अंक सूची आपको रिजल्ट जैसे ही आएगा पाँच दस दिन में या पंद्रह दिन में रिजल्ट बन जाता है, उससे बिल्कुल दो दिन के बाद आपको मार्कशीट मिल जाएगी, ठीक है। यानी कि आप रेगुलर कक्षा ग्यारहवीं में एडमिशन ले सकते हैं अगर कक्षा दसवीं के हो। अगर आप कक्षा बारहवीं के तो आपको रेगुलर कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद बच्चों का क्वेश्चन यहाँ तक हमने सॉल्व कर दिया कि पेपर कैसा आएगा, इजी आएगा, कठिन आएगा, syllabus क्या है, pattern क्या है, ये आपके डाउट क्लियर हो चुके हैं। जैसा आपका MP बोर्ड का पेपर आया था वैसा ही आएगा, क्लियर। अब आपका तीसरा डाउट क्या था कि सर हमें मार्कशीट कब मिलेगी या टाइम टेबल कब आएगा, रिजल्ट कब आता है। तो वो अंक सूची तो तुरंत रिजल्ट के बाद आ जाएगी। रिजल्ट आपका देखो चार जून तक इसके फॉर्म भरेंगे, कब तक, चार जून तक इसके फॉर्म भरेंगे। इसके बाद पाँच या दस दिन के बाद आपका टाइम टेबल आ जाएगा। जैसे ही टाइम टेबल आएगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और टाइम टेबल जैसे ही पेपर खत्म होंगे मुश्किल से दस या पंद्रह दिन के बाद रिजल्ट आ जाता है, ठीक है। तो आपको टेंशन नहीं लेता है लेना है, और अंक सूची भी आपको तुरंत ही मिल जाएगी। तो हम आपके हर एक डाउट क्लियर हो चुके होंगे। और ये देखो, अगर आपको ये पूरा पढ़ना है तो हम क्या उम्मीद करते हैं कि आपको जो चीज़ मैंने बताई है वो समझ में आई होगी। अगर आपका अभी भी कोई डाउट रह जाता है तो आप इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पर आप मुझसे कोई भी डाउट हो पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम का यूजर नेम है T I N K U K I R I S H N A, ये यूज़र नेम है। आप इसमें जाके फॉलो कर लीजिए इंस्टाग्राम में और आप कोई भी डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।